गुर्ण मॉणिंग एफ्रिवन बच्चों आज हम पढ़ेंगे स्वर और ब्यंचन स्वर क्या है और ब्यंचन क्या है जब ही हम अपनी मुख से कुछ बोलते हैं तो हमारे मुख से कुछ ध्वनिया निकलती हैं जो हमें कुछ अर्थ भी बताती हैं और दूसरे बेती हमारी बातों को आसानी से समझ लेते हैं लेकिन इन्ही धौनियों को जब हम लिखित रूप में चिन्हित करते हैं तो वह वर्न बन जाता है या अक्छर बन जाता है यानि वर्न को ही हम अक्छर कहते हैं वर्न भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है जिसके हम और टुकडे नहीं कर सकते हैं तो वर्न दो प्रकार के होते हैं स्वर और ब्यंजन सबसे हम पहले हम देखते हैं स्वर्वर्न क्या है स्वर्वर्न इग्यारा होते हैं इस तरह से इग्यारा स्वर्वर्न है जिसके उचारन में कम समय लगता है उसे हम हर्ष करते हैं और जिसके उचारन में जादा समय लगता है उसे हम दिर्ग करते हैं जैसे यहां आ के उचारन में कम समय लगा लेकिन आ के उचारन में एक लंबा समय लगा तो इसे हम दिर्ग करते हैं उसी तरह यहां भी हर्ष ई और दिर्ग ई हर्ष उ और दिर्ग उ इस तरह से हमने स्वर्वन के बारे में जाना अ से अनार, आ से आम, इ से इमली, इ से एक, उ से उल्लू, उ से उन, रीशे रिशी, ए से एडी, ए से एनक, ओ से ओखल और ओ से औरत अब हम स्वर्व की मात्राओं को जानेंगे यहां स्वर्व की मात्राओं दी हुई है, यह स्वर्व है, स्वर्वक्षन है, और यहां उसकी मात्राओं दी हुई है आ की कोई मात्रा नहीं होती, इसलिए यहाँ पर डैश है, आ में आकार, यहाँ आकार की मात्रा इस तरह से होती है, छोटी एकी मात्रा इस तरह से होगी, बड़ी एकी मात्रा इधर से आएगी, छोटा हूँ इधर से, और बड़ा हूँ इधर से, री अक्षर के नीचे में लगाया जाता है ए शिरो रेखा के उपर एक मात्रा ए शिरो रेखा के उपर दो मात्रा उसी प्रकार ओ इसमें भी आकार के उपर में एक मात्रा और ओ में आकार के उपर दो मात्रा इस प्रकार से हमने स्वर देखा और स्वर की मातराओं को देखा अब हम ब्यंजन वर्न देखते हैं ब्यंजन क्या है? यहां आपके बुक में ब्यंजन वर्न दिया हुआ है आप देखिए यह है क वर्ग क, ख, ग, घ, अंग, च, च, ज, ज, इया, ये च वर्ग था, ट वर्ग में, ट, ठ, ड, ध, अना, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, तालबश, मुधनियश, दंस, और ह, इस तरह से हमने कवर्ग, चवर्ग, टवर्ग, तवर्ग और पवर्ग देखा, यहां य, र, ल, व, तालबश, मुधनियश, दंस, ह, बच्चों, आपने ध्यान दिया होगा, कि जब मैं ब्यंजनवर्ण का उचारन कर रही थी, तो प्रतियक उचारन में एक अशब्द निकल रहा था, यानि क, ख, ग, हर उचारन में एक अशब्द छिपा हुआ था, लेकिन यह लिखा, जब भी हम लिखते हैं, तो यह दिखाई नहीं देता है, लेकिन उचारन में यह सुनाई देता है, तो कहने का यह मतलब है, कि स्वरवर्ण जो होते हैं वह बिलकुल स्वतंत्र होते हैं उसमें किसी और वर्ण की सहायता नहीं लेनी पड़ती है लेकिन ब्यांचन वर्ण को हमेशा स्वरवर्ण की वर्ण की सहायता लेनी पड़ती है या बिना स्वरवर्ण के पूरा नहीं हो पाता है यहां ब्यंजन वर्ण की ही कुछ और अक्षन है जैसे अक्षा, त्र, ग्य, और श्र इन्हें हम संयुक्त अक्षर के रूप में रखते हैं किन्तु इसकी चर्चा हम आगे क्लास में करेंगे आपको सिर्फ कवर्ण से लेकर हा वर्ण तक जानना है यानि ब्यंजन वर्ण में कुल 33 वर्ण होते हैं आपको इन 33 वर्णों के बारे में क्लास वर्ण में जानना है फिर से आप देख लिजे एक वर क से कभूतर, ख से खरगोश, ग से गमला, घ से घड़ा, अंग से कुछ नहीं च से चर्खा, च से चाता, ज से जग, ज से जनना, इयां से कुछ नहीं त से टमाटर, ठ से ठतेरा, ड से डमरू, ध से धक्कन, अन से कुछ नहीं त से तबला, ठ से थर्मस, द से दवात, ध से धनुष, और न से नल पा से पतंग, फा से फल, बा से बत्तक, भा से भवन, मा से मचली, या से यग्य, रा से रत, ला से लड़की, वा से वन, शा से शलजम, शा से शटकोन, सा से सबजी, और हा से हल यहाँ पर एक, दो वन और आए हैं, अड़ा और अढ़ा, इनको भी हम बात में पढ़ेंगे, आगे क्लास में पढ़ेंगे, लेकिन आपको जानने के लिए मैं सिर्फ यह बता दे दी हूं, कि यह शब्द के सुरू में कभी भी नहीं आता है, यह अच्छर जब भी आता है, सब्दों के बीच में आता है, जैसे सडक मैंने लिखा है, यहाँ अड़ा सब्दों के बीच में आया, यानि तीन वर्णों के बीच में आया, यहाँ पढ़ना, यहाँ भी यह वर्ण जो है बीच में आया, तो यह सब्दों के बीच में आता है, लेकिन इसके बारे में आप आगे क्लास में जानेगा आपके लिए भी इतना ही 33 वर्ण को जानना जरूरी है यहां मैंने कॉपी में स्वरों का प्रियोग करना बताया है मैंने आपको पहले भी कहा कि स्वर वर्ण जो होते हैं वह बिल्कुल स्वतंत्र होते हैं लेकिन ब्यंजन वन जो होते हैं, उन्हें हमीशा स्वर की आउशक्ता होती है, वह बिना स्वर के कभी पूरा नहीं हो सकता है, तो आईए मैंने कुछ शब्द बनाए हैं, आप उसे भी एक बार देख लीजिए, जैसे यहाँ आ स्वर है, तो आ से मैंने बनाया अद्रक यह लेकिन जब मैंने ब्यंजन वन से बनाया अ से तो बना घर, यहाँ पर घर, आ से यह मूड रूप में है आसन, यहाँ पर आकार की मातरा लगा कर अगर ब्यंजन वन से हम बना रहे हैं, इसमें स्वर की भी सहायता हमको लेनी पड़ी, मैंने पहले भी आपको बताया कि ब्यं one बिना स्वर के कभी पूरा नहीं होता है तो यहाँ पर मैंने बनाया now अब यहाँ आपको करना है मैंने यहाँ तो सारे सब्द بनाए हैं लेकिन आपको भी यहाँ पर एक एक सब्द बनाते जाना है जैसे a say मैंने बनाया घर यहां दूसरा सब्द आप बनाएंगे आ से मैंने बनाया नाव दूसरा सब्द यहां पर आप बनाएंगे जैसे आपको जानकारी के लिए मैं दे दूँ घर दूसरा सब्द हो जाएगा अमर नाव से बन जाएगा यहां पर नाव हो गया यहाँ दूसरा सब्द जैसे हो जाएगा नाम, काम, उसी तरह यहाँ E, मून रूप में आया इलाज, लेकिन जब यहाँ पर ब्यांजन में मैंने स्वर की मात्रा लगाकर एक सब्द बनाया तो बन गया किताब, यहाँ दूसरा सब्द आपको बनाना है, एक सब्द मैं बता द चीता, उसी तरह आप बनाईएगा पीला, चोटाओ, उचल, मूलरूप में उचल लेकिन ब्यानजन से मैंने सब्द जब बनाया मामे, चोटी उखी मात्रा लगाकर तो बन गया मुर्गा उसी तरह एक दूसर सब्द है दुकान बडियू की मात्रा से ये मूल रूप में है उन और ब्यंजन में जूता री से रिशी और ब्यंजन में मैंने बनाया ब्रिक्च ए से एडी और ब्यंजन वन में मैंने बनाया ब्यंजन वन में स्वर्वन की साहता लेकर जब एक सब्द बनाया तो बन गया बेल ऐसे एनक ब्यंजन में यहाँ पर मात्रा रूप में अगर देखेंगे तो पैर ओसे ओकली यहाँ ब्यंजन में तोता ओसे ओजार यहाँ पर उससे मैंने बनाया पौधा तो एक एक सब्द मैं आपको जानकारी के लिए बता देती हूँ जैसे यहाँ पर हो जाएगा अमर यहाँ पर हो जाएगा नाम यहाँ पर चडिया यहाँ पर पीला यहाँ दुकान यहाँ दूद ब्रिच दूसरा सब्द हो जाएगा क्रिशक, बेल, केला, पैर, बैर, तोता, मूर, पौधा, नौका इस तरह से यहाँ पर दूसरा सब्द आपको लिखना है इससे आपको स्पेलिंग की भी जानकारी हो जाएगी और मात्राओं का भी ज्यान हो जाएगा यहाँ आपके बुक में भी दिया हुआ है, आप देख लिजी जानकारी के लिए कि जब भी ब्यंजन वर्ड में हम स्वर्ड की मात्रा मिला करके कोई शब्द बनाते हैं तो वह सब्द पूरा हो जाता है और स्वर्ड जो है स्वतंत्र रहता है लेकिन ब्यंजन को हमेशा स्वर्ड की साहता लेनी पड़ती है यहाँ ब्लू कलर से आप देख लिजी, यहाँ भी आपके बुक में है उदारन के लिए आप समझ लिजी जैसे सितार, किताब, छाता, गाजर, हाथ, नाव, चीता, दीपक, पीपल, कीड़ा, मुर्गी, गुलाब, दुकान, पुलिस, जूला, फूल, चूहा, बुड़ा, ब्रिक्च, म्रिग, सेप, बेल, शेर, केला, थैला, पैसा, बैल, मैना, मूर, तोता, धोबी, गोबी इस तरह से आप समझी गए होंगे कि हमें साब ब्यंजन वर्ण को स्वर्ण की सहायता लेनी पड़ती है उसे बिना स्वर्ण की ब्यंजन वर्ण की सब्द के सब्द कभी भी पूरे नहीं होते है अब यहां मैंने आपको हूमवर्ण के रूप में कुछ वर्ण दिया है यहां पर मैंने स्वर्ण को लिखा है लेकिन यह स्वर्ण जो लिखेवे हैं यह क्रम बद रूप में नहीं लिखेवे हैं यानि क्रम से नहीं लिखेवे हैं यहां आ है यहां ओ है यहां ए और आपको लिखना है यह क्रम से आपको सजाना है तो यहां पर आपको यहां क्रम से सजाते वे आपको लिखना है स्वरवन को इससे आपको स्वरवन की भी जानकारी हो जाएगी और यहां पर मैंने question number two में मैंने दो फूल बनाए हैं इसमें मैंने स्वरवन भी लिखा है और ब्यंचन वन भी लिखा है यहां दो कॉलम मैंने ब को चाट कर यहां लिखना है और ब्यंचन वर्ण को चाट कर आपको यहां पर लिखना है इससे आपको ब्यंचन वर्ण की भी जानकारी हो जाएगी तो इन दोनों वर्ण को आप अपनी क्लास वर्ण कॉपी में करेंगे और कल हम कुछ आपके बुक में दिये वे अभ्यास जो है उसको देखेंगे और उसको हम साथ मिलकर करेंगे आज के लिए इतना ही थैंक यू